हेलो, नमस्ते जी, कैसे हैं सब? मैं आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घर में खुश होंगे। और आज हम क्या बनाने जा रहे हैं और किससे बनाने जा रहे हैं, देखो ये मेरा एक dupatta है जो प्रेस से जल गया है। इसका सूट नया है लेकिन इस पर प्रेस कर रहे थे तो ये जल गया। इस पर वर्क हो रहा है, काफ़ी अच्छा मिरर वर्क है। तो मेरे दिमाग में आया कि इससे एक कुशन बनाते हैं बहुत सुंदर सा राउंड वाला, और वो भी बिना गद्दी के। आपको डबल मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं कि पहले गद्दी बनाओ उसके बाद कुशन कवर बनाओ, हम सीधा इससे ही बना लेंगे। बस इसके लिए हमें क्या करना होगा, ये बारीक कपड़ा है बहुत, तो इसके अंदर हमें एक लाइनिंग लगानी पड़ेगी इस तरह की। आप कोई भी ले सकते हैं। मेरे पास ये टुकड़ा देखो, ये इतना है, आधा मीटर का टुकड़ा है और इतना इसकी लंबाई है, मतलब आधा मीटर भी नहीं है ये शायद। तो इसको इसके नीचे लगा के और मैं इससे आपको एक राउंड पिलो बना के दिखाती हूँ कि कैसे बना सकते हैं हम। और, और जो ये बचेगा ना इसका कपड़ा इतना, ये इतना बच जाएगा इधर, इससे इधर, इससे भी मैं इसी के मैचिंग कुछ बनाऊंगी, वेस्ट नहीं करूँगी कपड़े को बिल्कुल भी। तो चलिए बना लेते हैं। देखो जो ये चुन्नी का बिल्कुल सही सही पार्ट था ये मैंने इसमें से निकाल लिया है। देखो इस तरह, ये जो मेरा अस्तर था, अस्तर वाला कपड़ा था आधा मीटर जितना भी था ये, तो ये चुन्नी के ऊपर रखा उल्टी साइड, और इसकी मैंने चुन्नी की उतनी, जहाँ तक चुन्नी जली हुई थी ना लंबे साइड, वहाँ तक ये कपड़ा निकाल लिया इसमें से। और इस चुन्नी को के ऊपर और कपड़े के अस्तर के ऊपर और चुन्नी के ऊपर इस तरह सिलाई लगा लिया चारों तरफ। तो ये इसमें अस्तर जॉइंट हो गया एक तरह से। और ये हमें इसी तरह बनाना है। लंबाई आपके पास जो भी कपड़ा हो, जितनी ज़्यादा लंबाई होगी उतनी चुन्नटें ज़्यादा आएंगी तकिए में। नहीं तो आप मतलब इतना ले लो कि पचास इंच तो होना ही चाहिए, तभी गोल तकिया आराम से बन पाता है। और इसकी इस तरह है, ये चौड़ाई इस कपड़े की चौबीस इंच थी, तो चौबीस इंच मैंने ये चुन्नी का कपड़ा काट लिया और जला वाला हिस्सा एक तरफ छोड़ दिया है। ये रहा इसका जले वाला हिस्सा, जो जल गया था ना वो इस तरफ छूट गया ये।
और जब मैं कटिंग कर रही थी ना तो पता नहीं वीडियो कैसे बंद हो गई, मुझे पता नहीं चला, तो इसलिए वो कटिंग वाला पार्ट मिस हो गया। तो आप ऐसे ही देख सकते हैं कि ये इस तरह है। अब हमें इसमें क्या करना है, जो हमारा ये मैंने एक साइड चुन्नी का जो प्लेन हिस्सा था वो छोड़ दिया था, वो नहीं काटा था। तो जो हमारा प्लेन वाला हिस्सा है उसमें हम इस तरह अंदर की साइड करके इसमें इस तरह देखो, इस तरह नेफा मोड़ लेंगे रिबन डालने के लिए। तो पूरे में पहले हम नेफा मोड़ लेंगे इधर, और नेफा मोड़ने के बाद हम इसको ऐसे यहाँ से ऐसा गोल पूरा पहले नेफा मोड़ेंगे, उसके बाद इसे हम यहाँ से स्टिच कर देंगे, तो ये हमारा ये इस तरह राउंड बन के तैयार हो जाएगा। ठीक है। और इधर से हम इसका क्या करना है, अभी मैं पहले नेफा मोड़ कर इधर से इसको जोड़ कर तब आपको बताती हूँ कि इसको हमें कैसे करना है। तो चलिए नेफा मोड़ लेते हैं पहले।
ये मैं इसका नेफा मोड़ रही हूँ और कटिंग की वीडियो मुझसे मिस होगी, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी। और कुछ नहीं है, आप सिंपल अस्तर रख के जितना भी आपको लंबा चौड़ा बनाना है उसके हिसाब से काट लें। देखो ये नेफा मुड़ने के बाद अब मैं इसे दोनों तरफ से जॉइंट कर दूँगी। और इसमें आपको बिल्कुल गद्दी बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल आसानी से आपका बिना गद्दी के ही तैयार हो जाएगा कि भाई हम गद्दी बनाएं पहले फिर कुशन कवर बनाएं। तो अब इसके लिए हमें क्या लेना है, मोटी सुई, एक लंबी मोटी सुई ले लें और थोड़ा मजबूत धागा डाल लें। मैंने ये कैसमेट वाला धागा डाला है इसमें डबल करके, ताकि मैं इसको बांधूंगी तो ये टूटे ना, क्योंकि जो धागा होता है रील वाला वो तो कच्चा होता है। तो ये मैंने बड़ी सुई ली है और इससे मैं इस तरह लंबे लंबे इसमें टाके लगा लूँगी ताकि हम इसे आराम से खींच पाए, क्योंकि हमें खींच के ये बांधना है। तो इसमें तकिए में चारों तरफ मैंने टाके लगा लिए हैं इस तरह लंबे लंबे, जैसे हम चुन्नटे भरते हैं उसी हिसाब से हो जाएगा। तो इसे अच्छे से आप इस तरह खींच ले दोनों तरफ से। और धागा पहले तो लंबा ही डालना पड़ता है, लेकिन बाद में बहुत कम धागा यूज होता है, लेकिन इसीलिए हम मतलब थोड़ा मजबूत बांधते हैं इसको ताकि खुले ना। तो इस, इस तरह करेंगे तो आपको एक ही तरफ नेफा मोड़ने की ज़रूरत पड़ेगी। चाहे तो आप दूसरी तरफ भी ऐसा ही कर सकते हैं, लेकिन मैंने दूसरी तरफ नेफा मोड़ लिया क्योंकि उधर थोड़ा सा प्लेन फैब्रिक था। अब इसको मैं आपको सीधा करके दिखाती हूँ। तो इस तरह ये एक साइड तकिए की हो जाएगी। चाहे तो आप इसे फ्रंट में रख सकते हैं, चाहे तो बैक में। और अब हम इसमें जो एक्स्ट्रा धागा है उसको तो कट कर देंगे और इसमें हम फाइबर भर लेंगे। और उस फाइबर भरने से पहले मैंने इसमें नाड़ा डाल दिया है, मतलब रिबन डाल दिया है, एक वाइट कलर का एक मेरे पास था। तो अब हम इसमें फाइबर भर लेंगे। आप अच्छे से चारों तरफ फैलाते हुए इसमें फाइबर भर लें। और जितनी आपके, अगर आपके पास पुरानी रुई है या कत्तर है तो वो भी आप भर सकते हैं, पुराने कपड़े भर सकते हैं इसमें। आप जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप उसे भर लें। और टाइट सा इसको बंद कर दें। अब हम इसमें, ये मैंने कपड़े से बनाई है इसकी, इसके अंदर फाइबर भरी है कपड़े के अंदर। आइए कैसे बना है ये आगे मैं वीडियो में आपको दिखाऊंगी। तो अभी मैं इसको बटन की जगह इस कपड़े को इस ऐसे कुशन कवर मैंने पहले भी बनाए हैं, तो ये उसी का बचा हुआ कपड़ा था, तो उसी से मैं इसको बना रही हूँ। अभी देखो मैंने ये इसमें लगा दिया तो ये बटन का लुक दे रहा है और ये बड़ा प्यारा लग रहा है। अब जो चुन्नी का बचा हुआ बाकी कपड़ा है जो जला हुआ था ना, उसे तो मैं एक साइड निकाल दूंगी और उसके अलावा ये मेरे पास आ, कितना ट्वेंटी इंच कपड़ा बचा है, तो मैंने भाई जितना कपड़ा है उसी के अनुसार बनाया है। ऐसा नहीं है कि कपड़ा एक्स्ट्रा लाऊं कहीं से, तो उसके लिए मैंने ये दोनों बराबर भागों में इसको काट लिया है। और काटने के बाद अभी मैं आपको दिखाती हूँ। तो ट्वेंटी इंच था इसका ये, तो इसको मैं डबल कर दूंगी तो इसका सरफेस गोलाई मतलब टेन इंच के आसपास आ जाएगी। थोड़ा बहुत कम भी हो सकता है क्योंकि सिलाई में भी जाएगा थोड़ा थोड़ा। तो ये चुन्नी का कपड़ा है तो मैं लाइनिंग काट लेती हूँ वाइट कलर की। अब मुझे करना क्या है, लाइनिंग अगर इसके ऊपर रखेंगे तो इसमें एक ही साथ सिलाई लगा लूँगी मैं। अब हम इसको इस तरह पकड़ेंगे और चारों पीस में, मतलब चारों दो लाइनिंग के पीस हो गए हैं और दो चुन्नी के, चारों पे एक साथ सिलाई लगा दी। तो इस तरह एक थैला सा बन के तैयार हो गया है हमारा। और इसको मैं बाद में नेफा नहीं बोड़ा है मैंने इसमें, इसको मैं कैसे बंद करूंगी वो भी मैं अभी आपको दिखाऊंगी। तो मैं दूसरा भी तैयार कर लेती हूँ। देखो दूसरा भी तैयार हो गया है सिल के। और अभी हम क्या करेंगे, जैसे हमने तकिए में सुई से लंबे लंबे टाँके लगाए थे ना और उसको खींच के बंद कर दिया था, तो हमें वैसे ही इसको करना है दोनों तकियों को। और इन्हें हम दोनों तरफ से ही ऐसे करेंगे तो अच्छे से इसमें गिरह लगा देंगे और एक्स्ट्रा धागा काट देंगे। और अब हम इसको सीधा करेंगे तो आप देख सकते हैं बिल्कुल इसमें उसी तरह चुन्नट आ गई है। तो हमारी ये मसंद बनके बहुत अच्छी तैयार होंगी, छोटी छोटी सी मसंद। तो अभी देख सकते हैं कितना आसान है बनाना। और बिल्कुल ये dupatta बेकार था, इस समय मैंने ये चीज़ बना ली है और इसको नई ज़िंदगी मिल गई है। अब ये कई साल तक मेरे पास रहेंगे और शोभा बढ़ाते रहेंगे घर की। अब हमने इसमें फाइबर भरने के बाद इधर से भी हम इसमें ये मोटे मोटे टाके लगाते हुए इसको पूरा खींच के टाइट बंद कर देंगे। और फिर सुई से थोड़ा सा ये जो हम कपड़ा कर रहे हैं तो इसको भी सुई के उल्टी तरफ से करके इसको अंदर को इसमें पुश कर देंगे तो ये बहुत अच्छे से फिनिशिंग से बंद हो जाएगा। जैसे आपने अच्छे से इसमें गिरह लगा दिया इस तरह, तो एक्स्ट्रा धागा काट दीजिए थोड़ा सा छोड़ के और इस तरह सुई को उल्टा करके और ऐसे आप इसकी जो ये एक्स्ट्रा बाहर निकला हुआ हिस्सा है उसे भी अंदर पुश कर दे। तो मैंने दोनों तैयार कर ली हैं ये भर के। अभी हम इसके लिए बनाएंगे लटकन, क्योंकि ये छोटी छोटी हैं तो इसमें लटकन लगाएंगे। तो ये जो पहले तकिए बनाए थे उन्हीं का ये कपड़ा बचा हुआ है मेरे पास थोड़ा सा, तो इसमें से मैंने एक कटोरी की मदद से ये दो तो छोटे और दो बड़े गोल पीस काट लिए हैं। तो मेरे पास ये चार पीस हुए हैं, बड़ों में तो मैं लगाऊंगी मोती, एक ये है और एक और है नीचे, और छोटों से मैं बनाऊंगी छोटी छोटी पोटली। तो ये ये मेरे पास लेस रखी है मोती वाली, तो इसके चारों तरफ मैं सुई की मदद से, सिलाई मशीन से ये नहीं लगेगा आपको, हाथ से ही लगाना पड़ेगा आराम आराम से। तो इस तरह आप देखो सीधी तरफ रखते हुए, तो इस तरह आप इसको फिनिश कर लें। तो इस तरह हमारी लटकन बनकर तैयार होंगी घर में ही। और जो हमें पोटली बनानी है वो बनानी है घेरे के चारों तरफ इस तरह छोटे छोटे टाके लगाते चले जाएंगे। ऐसे ही मैंने वो पोटली बनाई थी जो मैंने तकिए में लगाई है ना, इस तरह। और धागे को थोड़ा खींच देंगे तो ऐसा गड्ढा सा बन जाता है। इस गड्ढे में हमें भरनी है थोड़ी सी फाइबर। ऐसे फाइबर को थोड़ा इकट्ठा करिए और इसमें अंदर भर दीजिए और धागे को पूरा खींच दिए। देखो तो हमारी ये एक पोटली सी बनके तैयार हो जाती है। और इसको अच्छे से आप इस तरह टाके लगा के स्टिच कर दीजिए ताकि खुले ना और काफ़ी टाइट हो जाए। और एक्स्ट्रा जो कपड़ा होता है उसको काट दीजिए। अब हम लटकन बनाते हैं। पोटली बन गई है, मैंने दो लाल पोटली बनाई है, दो ही चुन्नी के कपड़े की पोटली बनाई है। तो अभी मैं आपको लटकन बना के दिखाती हूँ कि कैसे बनाना है। तो मैंने पहले छः मोती डाले हैं और जो मोती की धागे में गिरह लगाई थी ना, धागा वापस उधर को घुमा दिया तो नीचे ये एक तरफ छह मोती गोल होकर लटक रहे हैं। इसके ऊपर चार मोती फिर से डाले हैं थोड़ी इसको हाइट देने के लिए, ताकि लटका हुआ थोड़ा सुंदर लगे। तो इस तरह हो गया ये। अब हमने जो ये कपड़ा लगाया इसके बिल्कुल सेंटर में हम ऐसे सुई ले आएंगे और इसको थोड़ा हाइट पर रखते हुए ताकि नीचे मोती भी दिखते रहे, इसमें टक्का लगा लेंगे एक, ताकि ये नीचे ना गिरे। एक मोती डालेंगे, उसके बाद हम चुन्नी वाले कपड़े की एक पोटली बिल्कुल बीचों बीच इसमें सुई डाल के ऐसे कर देंगे। उसके बाद फिर से एक मोती डालेंगे और हम अब लाल वाली पोटली डाल देंगे, पिंक वाली। तो देखो ये हमारा बिल्कुल लटकन बन के तैयार होगी।
देखो कितनी प्यारी लटकन बन के तैयार हुई है ना, लग रही है ना सुंदर। अब इनमें हम इनको हैंग कर देंगे। ये जो हमारी मसंद है ना, इसके एक कोने पे यहाँ पे इस तरह
ऐसे टाइट करते हुए इस तरह हैंग कर देंगे इन्हें। ज़्यादा टाइट नहीं करना, ठीक से बस इस तरह, ताकि हैंग करके दिखाती हूँ।
देखो त्योहारों का सीज़न आ रहा है तो आप इस तरह अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं। अगर आपके पास सोफ़ा कवर भी नहीं है तो इस तरह आप कर सकते हैं। आपके पास कोई सिल्क का dupatta हो तो सोफ़े पे इस तरह उसको बिछाइए और आपके पास जो भी कुशन है उसके मैचिंग है या नहीं है तो थोड़ा सा मिक्स मैच करके आप उन्हें लगा सकते हैं। तो देखो ये पिंक वाले मैंने पहले बनाए थे और ये येलो गोल्डन वाले आज मैंने बनाए। देखो कितनी सुंदर मसंद लग रही हैं ये, छोटी छोटी सी बहुत ही प्यारी लग रही हैं। और ये मैंने सोफे के लिए ही बनाई है। ये थोड़ी और लंबी हो सकती थी, मेरे पास कपड़ा इतना ही था तो इसलिए मैंने इतनी ही बनाई है। अब आप बताओ, ये सब चीज़ मेरे हाथों की बनी हुई हैं, तो बताओ घर सजाने के लिए कहाँ महंगी चीज़ों की ज़रूरत है। बस जज्बा होना चाहिए कुछ भी करने का। अपने मन में ठान लो कि मुझे ये करना है तो वो हर काम संभव हो सकता है जो आप करना चाहते हो। और अगर ना ठानो ये करना ही नहीं है तो देखो कुछ नहीं हो सकता। रखा है। देखो मैं आपको हर तरह से लुक दिखा रही हूँ, सोफे के कवर पे कैसा लुक आएगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।